आइए तुम एव अपैसलाम अलेकुम नमस्कार सुस्रिय काल एंड गुड इवनिंग मैं हूं अर्दू काजमी और आप देख रहे हैं point of view हमारे साथ हैं जी दुरदाना नजम जोके ज़र्नियल इसनेल और से और दुर्दाना से एक दो बार आप लोगों से लेकर आई हूं उनसे बात हुई है हमारे यहां भी और दूसरे चैनल पर भी हम देखते रहते हैं और खासर पर इंडियन टीवी पर भी देखा करते हैं खर वहां तो दुर्दाना पर लड़ए होती हैं लेकिन हैं थैंकियो सो मच मुझे यह बताएं सबसे पहले तो दुर्दाना अगर हम जो बिलकुल अभी सवक्त जो लेटेस न्यूस चल रही है नावाज शरी साब को लेकर और वो कह रहे हैं कि जी इंडिया के साथ टर्म्स को ठीक करेंगे अफगानिस्तान की बात उन्होंने की त तो अभी तक तो कोई ऐसी बात हुई नहीं है दो बार उनके जो प्राइम मिनिस्टर आए पाकिस्तान चाहे वो अटल बहारी वाजपाई हो चाहे वो नरिदर मोदी जी हो जब भी आए वापस जब गए हैं तो कभी कारगिल हो गया कभी और दूसरे अंगामे रहे और तरह तरह के टैक्स और पाकिस्तान के उपर अपको लगता है कि अगर इस बार फिर नवाज शरीफ साब ने बात करने की कोशिश की तो क्या भारत पाकिस्तान पर ट्रस्ट करेगा इसको करना चाहिए और दुसरी तरफ पाकिस्तान क्या क्या कुछ कर सकता है कि पहले वाली जो ब बेटी के बेटे के वली में पर आये थे लेकिन आपके बात सही है कि जो ट्रैक रिकॉर्ड है हम लोगों ने बहुत बड़ा एक मिसहब था ये पाकिसान की डिप्लोमेटिक जो हमारा एक एडवेंचर है उसमें के एक तरफ हम उन थी के साथ दोस्ती का हाथ बढ़ा रहे थे और दोस्ती बीस में आए थे अडवानी साथ बीया थे और रचल भिहरवाजबध कई भी आए थे और इदर हमने बहुत फैंफियर के साथ ये जो है वागा बार्डर पे हमने बहुत सारे ठीजिसें जो गूर स्वारा बात भी तो वहां हमने यह सारा काम कर चुके थे और यह बहुत मिस अनफॉर्शनेट है देखें इंडिया की जान तक बात है ना जो मेरे मुझे सुनने में आया है जो पाकिस्तान के पास अब कोई आप्शन नहीं है अब पाकिस्तान कोई अडवेंचर नहीं कर सकता कश्वीर को लेकर देखें यह जितने भी हमने हंगामे उठाए हैं कार्गिल हो गया 1965 की वार हो गया यह बहुत सारे उसके बाद भी हम बहुत सारे चीज़े हम यहां से उरिजिनेट होती रही है उसके बैंक ट्रॉप पे जारा किश्मीर का स्ट्रॉगल जो थी जिसमें हमने अपनी एक हम कहत कर थे जारा हो गया वार्वन क जो है वो करेक्टर भी सामने आता है कि किस तरह वहां के लोग की जो हो मतलब उसके साथ एक्टिस सैटिस्फेक्शन का एलिमेंट है जिससे पुर्वामा के साथ बहुत सारी चीज़ें अटाइश्ट है लेकिन उसको फ्रोका नहीं गया लेकिन अब बात यह है कि क्या इहनवाज शरीफ साब कामियाब होंगे यह तो अपकी बतारेगा पहली बात तो यह हम लोग देखें जोटशी तो नहीं है ना आ पैना मैं लेकिन हाँ हम यह कर सकते हैं कि ट्रेंड को देखते हुए ट्रेंड बेसिकली यही जा रहा है कि प्रॉबब्ली प्रॉबब्ली इस्टैबिश्मेंट भी चाहती है कि इंडिया के साथ तालुकात जो है वो पाकिस्तार इस्तवार करें पाकिस्तान इंडिया के साथ तालुकात जो है उनके ठीक होने चाहिए क्योंकि पाकिस्तान का देखें हम कर साने फाइदा सब्सक्राइब करेंगे और पाइसंते आ हैं अगर इसी चीज को हम यहादा कर ले तो पाकिस्ता की एकानॉमी को बहुत फाहदा ही दो नवास्ष करेंदेरीositionOTS कि पार्टी को इतनी जगह नहीं दी जारी नवाज शरीफ साब को लाने का मकसद भी यही है कि प्रॉबबली मैं प्रॉबबली को हूँ भी कि कहीं न कहीं establishment चाहती है कि नवाज शरीफ के पास एक ऐसा political capital है जिसको यूज करके कि अधिया के साथ पाकिसान अपने तालुकात जो है वो पत्री पर ला सकता है अभी तो है ना कि इंडिया हमसे बात ही नहीं करना चाहता है लेकिन तुमारे हैं बहुत सारी गुंजले हैं इंडिया पाकिसान रिलेशन्शिप सबसे पहले देखें, उन्डिया का झारटीव है पासाइन के फिरिम के खिलाथ यह है क Simon वो पाकिसान, जहाँ टेररिस्सम को पीकर आयाँ कॉछ कुल्प एक स्पॉर्ट जो दो आप आफ देखें इंडिया जब भी पाकिसान के साथ बात करते है अब तो वो यही कहते हैं कि पहले टेलरिजम खतम करें तो फिर हम यह करेंगे पहले टेलरिजम करें अब पाकिस्तान किस तरह से इंडिया को यह बावर करवाए कि पाकिस्तान जो है वो डिस्टेंस हो पाकिस्तान तो हुट टेलरिजम की मार खा रहे हैं मतलब आप देखें कि कितन एखना स्काथरूर्टी पोर्सेश जो हैं, ने उनको किया जा रहा है, उनको शहीद किया जा रहा है, उनको मारा जा रहा है। तो पाकिस्तान की बहुत बड़ी कॉंट्रिबूशन है टेरिसम के खिलाफ, और अपिस्ती। वो अलब बात है कि वो टेरियरिजम हमारे गले पढ़ ली हम उसके शिकार होके हैं तो प्रभबरी इंडिया को भी इस बात को समझ नहीं की मेरा खाले खुर्मत है कि यह जो नेरेटिव है कि पाकिसान पाकिसान is a creator and exporter of terrorism and that unless an until Pakistan finishes और यह इस पूरे मास्क को हटा नहीं लेता तो हम पाकिसान से बात भी करेंगे तो यह एक प्रॉब्रमेटिक एरिया है लेकिन जहां तक लगता ही है कि पाकिसानी जो है वो थू नवाल शरीफ इंडिया के साथ कुछ तालुकात में बहतरी जाता है देखें पाकिस्तान को बार बार कहा जाता है कि हम तो खुड टरियरिजम का शिकार है मुझे यह बस वाकिए में सुरी समझ नहीं आती कि हमने खुद ही तो एक्सपोर्ट करते हैं टरियरिजम को यह जितने हमने हाफिज साइद और इस किसम के लोग पाल के रखें और एक एक करके अभी यह जो मारे भी जा रहे हैं पिछले कुछ हफ़तों में दस पंद्रा लोग मारे जा चुके हैं और इन्हीं और अर्गनाजिशन के लोग हैं और अब कहा यह जा रहा है जो पकॉल हामिद मिर्स आप कि दी वो तो अफ़गान सिटिजन को इस्तेमाल करके और रहन ऐसा कि खर अगर उन्होंने भी किया है तो बड़ा अच्छा किया है ऐसे लोगों का सफाया हो होना ही चाहिए मगर पाकिस्तान यह कह के अपना अपना पीछा तो नहीं चुड़ा सकता ना कि हमने तो कुछ नह करें लेकिन यह बात बहुत सारी जगों पर हो चुकी है और बहुत सरी में चुछ चुकी है और क्लासिट कर सब्कूंति का बात व Message बारत किया है ढ तरीक तालिबान पंजाब भी है जिसके बारे में रहना सना अल्ला ने आपको शायद होगा कि एक ब्यान दिया था उसमें उन्हें ने था था कि यह तो हमारे अपने भाई आइड़ा, उन्हें से हमारी की बात हैं और शफिषा क्राइब त्हट questo, हमारे सfयD से भी निकलाएं, हो में बच्चे बच्चे कुछ भी नही zu it, बहुत था कि सब्सक्राइब कि इसन सहने इस सारे यह तर्सी क Ellie बनाहे थे कि हमने टेर्रिस्ट बनाए थे या हमने फ्रीडमी फान क्या है भी लिखते हैं वो किस लिए बनाएडे है कि हमारे एक नेवरे हुट में जंग चर डी थी जहां हम। वहां से सारा सिसला शुरू हुआ और यह चलता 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 लेकिन यह है कि मेरा ही ख्याल है कि पाकिस्तान इस डिडायल में होगा कि अगर हाफिस साइद को नजर बंद किया है या कोट ने उसको सजाई दी थी और तो वो किस बन्याद पे दी होगी थे फिर्फूट के आगर पेश होए होगे तो दी होगी ना कि पॉर्ट ने कहा था कि नजर बंद कर दें तो यह नहीं लेकिन यह हैंग सेड़ एट कोई सबूत होंगे उनकी भी एक बहुत बड़ी रंबी चौड़ी एक आर्मी है मुरीद के में अगर आप कभी कहीं हो वहां पूतरस्ते में उनके विजिट करें वहां तो पुरी ट्रेनिंग वगरा होती है बलके कभी है सवाल भी होना चाहिए कि मुरीद के में जो हाफिस साइ कोई कटी ही लाशे मिलते थी मैं आपके साथ तब यह लिटरेचर शेयर करूंगी तो वह कौन लोग थे जिनको रोस बर रोस यह बन्याद पे मार कर वहां नेरो में पहिंका जाता था और वहां दस्टील मिल जो छोड़ी सीमने मिल बनाई यह क्या करते थे मेरे कुछ इल्म पार टेररिजम हो रही थी और फिर उन लोगों ने भुटा भी यही मैं आपको बताओ ऐसा नहीं है कि जिन्नों ने यह सारे काम किये ट्रेनिंग हासिल कि उनके घरों को उजड़ते हो यह मैंने देखा तो अब आप देखें ना कि जो हम पाकिस्तान कैसे डिनाय कर सकता है ना और देविड हैदले को पकड़ा हूआ है जो यह दाउद गिलानी नाम है, असल नाम उसका दाउद गिलानी है, उसकी प्रैमिली को भी हम जानते है, यहीं मुस्रिम टाउन में रहते थे वो, उनके वालिज साथ जो ते वो डी जी थे, रेडियो पाकिस्तान के, अब वो डेविड हैडले के पास अमेरिकन नेशनलिटी थी, उ वो उसको पकड़ा हुआ है, वो वहाँ उसके बच्चे-बच्चे सारे पाकिसान आगी है, शिकागो में रहता था अब यहीं लोहाँ पे आकर सैटल हुआ है, भुगत रहे हैं, अब वो तो देखें, यह तो एक तरह का दिखावा भी है ना, अफिस साइद को जो 31 एर्स की है ना, अब लकी है, यह अचा एक आपको याग होगा हमारे एक समय अलाश्ब मारा गया था, इस्वक्षा zaक को साम्य थारा में मारा थिंखा की यह उसको like 씨 और गया था लिप्टा हुआ था और पाकिसान में टेरिरिजम अपनी इंतहा को पहुंची थी उसके बाद एपीएस भी हुआ था लेकिन ये कहते हैं उसके नवाज शरीफ लोगों की हकोमत थी लेकिन उन्होंने क्या किया था कि ओनर्शिक देदी थी ये सारे जो हमारे क्लैरिक्स हैं मु किसे रोज मीटिंग है और उसके कहते थे कि जब भी मीटिंग करके बाइड निकादे हैं कहते थे नहीं जी नहीं है वह आपरेशन के खिलाफ थे जाहरी सी बात है वह अपकानी नेटवर्क वहरा सारे उनकी आपस के वह अकोड़ा खटक के वह भैट थे मौलाना समीय अलग पर उसके बाद पर वह यह नहीं कहते हैं लेकिन यह उस वक्त हुआ सारा कुल का आप डॉर्क्राइड करते हैं तो उसके बाद आप देखें जब क्यूंकर गवर्मेंट चारी थी गवर्मेंट से मतलब एस्टैब्लिश्मेंट रहती थी कि हम आपरेशन करें जब आपरेश पस सबर्मेंट के पास पारेःवजन होती है इसे लिए सीट पुला भी विनाती है बनाती है क्यूंकि उसके पास पावर अफ कोरिजन होती है। लेकिन वोन रिस्पॉन सिब्ली करनी होती है। उन्होंने तो वायलेंस का नाम दिया विछ इस वेरी हुआंग। नेटवर्क चलाना होता है, एवरिफिंग इस ड़न एडिस ओन टाइम, तो हाफिस सहीत को नूट्रलाइज कर दिया हुगा है, अब आपको ये एक वक्त था हाफिस सहीत साब इसलमाबाद में बड़े-बड़े जलसे किया करते ते, याद होगा आपको, एक वक्त था जब मु उस तरह की चीज़ें हमें नजग नहीं आती पाकिसान में होती हूँ, उस तरह के एफोर्ड ही निहीं कर सकता, पाकिसान के वह इस तरह इनको इजासत दे दें के जी आप बाहर आएं और जो हमें इस तरह से आकर सपूर्ट करें। मगर रखावा तो है इन्होंने हाउस अरेस्ट करके कोई खास इसमें कोई फरक नी पड़ा घर के अंदर मौझूद है सारी फैसिलिटीज इंटेनेट इस्तिमाल कर रहे हैं घर में रहे हैं ऐसा कौन सा मुझ्रिम होगा जिसने इतने लोगों की जाने लियोंगी और उसको इत बड़ी तादाद इन जैसे लोगों को सपोर्ड भी करती है इनके फैन फॉलॉइंग है और जैसे मैं आपसे पहले भी हमारी बात विच्टी तो मैं मदर्सों की बात कर रही थी इनके जो मदर्से हैं वहां से भी इसी किसम के जिहादी माहिंट के लोग बाहर निकलते हैं ज दुकान चलती है बना तो कब का कश्मीर का मसला हलो जाना चाहिए था मगर नहीं हुआ तो यह जो माइंडसेट पाकिस्तान में इस वक्त है यह ऐसा नहीं किसी मदर्सों से निकल रहे हैं यह स्कूल, कॉलेज़, उनिवरसिटी से भी आपको मशाल खान का केस याद होगा कि उसको मार डालाता, उनिवरसिटी में, स्टूडर्स ने, तो यह माइंडसेट जो यह पाकिस्तान में है, जिसमें हर किसी से नफरत है हिंदू हीटरेट और किसी और एलिजंस से प्रॉब्लम, इसका हल यह नहीं कि मदर्सों को बंद किया जाए, यह मदर्सों में जब कुछ होता है गलत ही होता है जादता है अच्छा इसका मैं आप देखें आप दो चीज़ों को हम मिला रहे हैं एक चीज़ है टेरोरिजम और एक चीज़ होती है इस्ट्रीमिजम ठीक है दोनों अलग गलत चीज़ है एक्स्ट्रीमिजम जनम देती है टेरोरिजम को लेकिन हमें प्र गुसा आ गया, गुसे में आकर, मैं उस जिन पता हैं आपसे बात कर रहे हैं, किसे बात कर रहे हैं, हमारे एक घर करके, कि वह तो मसाजीद हैं, सारा दिन उनमें कुछ ना कुछ बोल रहे होते हैं, लॉट स्थीकर पर, उनको ये नहीं पता कि कोई लोग सो रहे हैं, किसी के अराम का टाइम है, पाकिस्टानी एक नोखस्त. देखे, दो चीजिये हमें डिफ्रिंशेट करने की ज़ता है। और आप इसको करती हैं, मुझे पता है कि इसलाम, مسلمان होना अलग बात है, पाकिस्तानी होना अलग बात है. पुरी दुनिया के जो मुसलमान मुमालिक है, वहाँ बहुत डिस्प्लिन के साथ जिंदेगिया गुझारी जारी है. मिलेशिया उसकी बहुत बड़ी एजामपल है, उसके बाद दुबैी है और स३서 ते एरेभिया है उन्होंने इसलाम की तालीमात का तरीका-कारेज को रेगुलेट किया हुए और अगर उसामा बिल-लादन याद है तो सामा बिल-लादन कहां से आया था सोरिया अरेभिया से आया था वेकि उन्होंने भी उसको ठीक कर लिया हुआ अपके सिस्टम को चेंज करके एक्स्रीम तो पाकिस्तान का बहुत बड़ा मस्ताज़ है एक्स्रीमिजम का है आपका जो एक सवाल है ना कि जी यह सारी बातें मदरस्य से निकलती हैं मदर्सा जो है वो बंद जहनों को पएदा करता है, मदर्सा जो है वो इंतहा पसंदी जाहर है, मैं आपकी इस बाल से डिनाइ नहीं करूँगी लेकिन तरह इसको हम एक wider perspective में देखते हैं, इसके अंदर पिर जब बाइडर प्रिस्वेक्टिंग में देखेंगे ना तो हम पिर हमारा जो फोकस होगा ना वो शिफ्ट होगा पॉलिसी मेकिंग में कि कहां से मसला यह स्टार्ट होता है आज एक रिपोर्ट आई है आपने अख़वार में ज़रूर देखी होगी ट्रांस कायशनल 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 है सबसे ने में व कायशन देखेंज वह और व है इस ने उसके कहा है क Warum आपकिस्टान के जो जो क्रण३र्ट के ahí है सबसे जगर ऑन पे करौ Teach कम पहएं कि वह तरिखियों जिए इनर गर ट्रय अब आप मुझे एक बात बताएं, जजिस जो है, वो मदरसे में पढ़ते हैं, अच्छा अब करॉप्शन जो होती है ना, मैं आपको आर्जू एक चीज आपको बताऊ, करॉप्शन भी एक किसम की इंतहा पसंदी होती है, आप करॉप्शन यह ना, आप एक मौलवी जो है, अ मौरल करॉप्शन है, हर तरह की करॉप्शन होती है, अब आप मुझे एक चीज बताएं, मैं आपको जहां लाना चाहरा हूं कि जो जजिज जो करॉप्शन जिनको कहा जा रहे हैं, कि वो करॉप्शन है, और उसके बाद तो अगर आप पढ़ेंगी तो पुलीस का पैसे बत अलग है करप्शन तो कोई भी कर सकता है और यह सोच जो है मदरसे वाली यह तो आप यूनिवर्सिटीज तक प्पैल चुक्त है लिए अपको आपको आपको आपी की बात कर रही हूं अब वह क्या ने पढ़े हूं अब वह क्या है अब वह तो हमारे सिस्टम के अंदर जो है वो हर चीज के अंदर हमारा जो ऐसे होल अगर आप देख आए है तो उससे साला साला साल सिस्टम जो है वो इता है वान में पस्था सिस्टम हो चुका हुए उसी में मदरसे आप यह आप वो लोग है जहां जो पुलिस को ट्रेनिंग ब ubiquis को ब्लती है यहां अच्छा सेंट्रिल इशिया आपका भरा हुआ मदरसों से अच्छा मदरसे की जो एजुकिए लेकिन बात कहना मैं यह चाह लियु कि उन्हों ने भी मद्रसे को रिफॉर्म किया ना अपने मदरसे मद्रसे ختم नहीं हुए मदरसे को रिफॉर्म कि हमारे या भी मदरस से रिफॉर्म हुआ है लेकिंगे ना आप जजेश की करॉप्शन को मदरसों के साथ मिला रही है वो चीज मैं बिलकुल नहीं समझ पार इसलिए कि मैं अलग बात कर रही हूं मदरसों से या इवन अब यूनिवरसिटी और कॉलेजिस तक में यह सोच जो हुरा हुरआ हुरा है कर्कफ हरुं मैं एक सबास है लाहर के एक सЕंड के लाहर के लाहर की सलमान साब्शों नमीं कों से मस्जजिद दिखाने तो महांके मालवी साथ आके कहने लिए आपने इनको इसलीम की स्वाइवत देत आखेए किया जरूरत पड़ी सारी बातें कर रहे होते हैं, हमारा नैशनल लेवल पर को नेरेटिव नहीं है, हमारी नैशनल लेवल के तो पॉलसी नहीं है, ये सारी बातें इसमें तो मैं आपको बता रही हूं, कि ये तमाम चीजें अब पंजावी उनिवर्स्टी में चले जाएं, मेरी तो जमात इसलामी ने उसको बिल्कुल अपना इंफ्रेंस कर करके इतनी पैनिट्रेशन है कि वहाँ बच्चे मैं मुझे वहाँ एक पोर्स ओफर हुआ मैं आप आपको एक एक जामपल लेती है पोर्स ओफर हुआ यह इस पे था सोशियालोजी का पोर्स था सोशल वर्ड के ओपर था मैंने बच्चों से वैसे वो लड़के जवान अड़की था यह आप लोग को लड़के पर पते हैं लड़की ने कहा कि मैं sexual orientation ने उस पर लिखा हुआ है बहुत ज़्यादा sexual orientation के उपर लिखा हुआ है और उनकी psychology पूरी उनने इसके उपर उनका साना जो narrative मैंने उनके कोछ बुक्स पड़ी है मैंने वे उसको रड़की मुझे क्या जवाब देती है कैते जी मैं मुक्तास बुक्ती को पड़ती मैं का ब कि ये क्या बात कर रही है उसको लड़की के पास को जवाब इतना ज्यादा जहीं साना हर चीज में माझव हर चीज के अंदर मझभ लेकर आना मैं जस बच्चे से जो से जो सवाल करती थी उसके अंदर मझभ यह अग़ था मैं करती हूं किम्हाशती हुआ। मैंने उनको कूशिश की वहीं समझने की कि मैंने का ची चले चाहिए के लगों को मानते हैं मुझल मानते हैं लेकिन उसमें अब आप बीच में तो आप मुझे और कुछ बता है पिरते हैं हर चीज के अंदर उन्होंने मजब को दाफिल किया हुए तो यह जो हम लोगों की एक जहन साजी कर दी हुए यह ँग हमने हर चीज के अंदर मण्जब को लेकर आने इस ने बहुत ज्यादा कराभी पैदा की बहुत जजदा को क्यूंकि नर्ट आ लगाने की जिवे आप तारीख देख लें, जितना भी हुकमरानी की है, क्या वहां काजी काजी नी थे, जज़ रखते क्यों ते काजी रखते कि उसे दारे एक ड्यू प्रोसेस का तरीका का रेगा, आप बगार सबूत के तो कुसी को मान नी सकते कि मैंने आकर कह दिया, जी फलाने बंदे ने च कहां हो, आपने उसे सवाल किया ना, पाकिस्तान में का इन्वेस्टमेंट कहां से आएगी, रूल अप्रोसे करने आएगा, आपका एक इंट्रिवू सुने तो देखिए ना, वो जो था, जो सरी लंकन था, उस बिचारे को मार दिया, रिलिजन के नाम पे, जालपोड में, यह है कि हम यह भी पता करें ना, कि रिलिजन को इस्तमाल कैसे किया जाता है, वो उसने बुचारे ने मना किया था, यह स्टिकर ना लगा ने, जहन साजी है, आप दूस्टिकर मना किया, वैंना जो पढ़ा है, पता नहीं मा घलत हुए है, ठीकर को जगा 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 हुए तो यह जाती है, आपको किसी दिन में, यह सारी खराबियां जो है, भैदो जमात इसलामी वालों पर हसती हूँ, आपको पता है, मैं उनको करीब से जानती हूँ, जितनी उन लोगों ने यह सारी मुल्क का सतया नास किया है, बंजाब यूनिवस्टी का किया है, जिस तना से किया है पर्सनल लेवल पे वो कितने अजाद ख्याल लोग है पर्सनल लेवल पे और तो को दोस्तियां करते हैं उसे टेलपून पे बाते हैं उनके साथ वो उनको हसी मज़ाग भी करते हैं यह मालवी तो बखरीयों को भी नहीं चोड़ते हैं और तो बड़ी वीडियो आती है वो अदायत दे लेकिन जो उन्हें खराबी करनी थी वो उन्हें करती पंजाब यूनिवस्टी यूनिवस्टी होगा तो बिल्कुल और ये अच्छा मुझे आप एक और बात बताएं आर्जी क्या जमाते इसलामी बगार स्टेट की मर्जी की कर सकती थी नहीं कर सकती थी तो स्टेट की पूरी मतलब आशीर वाप्था उनकी उपर क्या आप जाएं और अग्याना से आप जाएं और इसी किसम से जो बाकी रहें चाहिए वो लाल मस्जिद हो चाहिए टिलप वो हमारी नाख के नीचे वह पूरा पूरा वाँ गजाम के गजाम हमें मिलें वो कैसे इतन अब के अंदर हमने मतलब भूल गया इस्ट्रीमिसम की एक मिसाल है कि आप सूसाइड बॉमर महां बना लोगा बना लूब भी अभी वो निकले हुए थे अबी भी निकले थे उसने कहा भी वो जारत बार निकली उसने कहा कि आप भूल गहें श्याद सूसाइड बॉमर्स य गाना बजाना हो रहा था और अवाजें आ रही हैं और यह पॉजी कर रहे हैं यहां गजा में लोग मर रहे हैं आपने लोग देखी होगी देखिए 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 वो अनफॉर्शनेटली हम लोगों ने अभी तक कोई policy हमारा हमने बनाए थी एक national action plan बनाया इसके अंदर हमने का था इंतहा पसंदी को हमने बत्म करना है गर कैसे करेंगे हर डिपार्टमेंट में तो है हमारे इंतहा पसंदी देखे ना हमारे पास एक ही टूल है जिस तरह बड़े एक्स्ट्रिमिस्म पत्र होती है आपको याद होगा पर्वेंद मशुरफ पर अटा हमारा तत्हीर हो गई है पाँची भी अबस लेकिन बात यह है कि कुछ चीज़ें इत्री इन फ्रैंच होगी हुए है हमारा अपना हमारे हां बहुत ज़्यादा खराबिया है जिसकी वज़ा से रूल अफ लॉई ही नहीं है सबसे पहली बात है आप देखे ना कि जहां आप के भी मैं बना नहीं कितरी मिशालों को मैं मार दूए वो तो है लेकिन जाहर है जहां पर आपने इसलाम के नाम पर मुल्क तो बना लिया लेकिन अब उस इसलाम को लेके सबके सर के ओपर चड़ बैठें और अब किसी और का यहां पर रहना या किसी और तरीके से सोचना जो सकते हैं, क्यों नहीं ही बना सकते हैं, वोगिस्ट स्लामिize है, बेलकुल बन सकते हैं और अपनी अपनी गार वो पिर डॉपल स्थेंडर्डर्स हो गए ना फिर अपने चेरा कुछो और है और वैसे कुछो और है, ऐसे तो स्थे पर्शनल लाइफ में वो हमारी एक Miss Universe बनी है, वो Christian है, हमने उसको ओनी भी किया, पाकिस्तानी है जो Miss Universe बनी है, मुझे अतना अफसोस हो रहा था कि हम उसको ओनी नहीं कर रहे हैं, और उसको हम अपनी Personal Parties में बुलार भी रहे होंगे, उसके साथ मसी मजाग भी कर रहे होंगे, उसको होंगे, सीरियस नहीं, लेकिन हमारे पास हम लोग इतने अजीब लोग हैं, कि हमारे पास इतनी हिम्मत नहीं है, कि हम उसको international platform के उपर उसको acknowledge करते है मगर कहीं ना कहीं अब मगर अब कहीं ना कहीं करना शुरू हुए है और मेरा ख्याल है यही change जो है वाइस से इसता बढ़ेगा और लोगों में awareness आएगी आनी भी चाहिए परसनल लेवल पर बहुत सारा बहुत सारे लोग कालीम का मसला है आप चब तक education system को अपने को ठीक नहीं करेंगे वहां से आप तब्दीली वहां से आएगी आइस्ता वहां से आप reform लेकर आएंगे, media एक बहुत बड़ा टूल है उसके जरीए कितने आप program कितनी आप advertisement देखती है जो public service की advertisement होती है अना कि government का एक काम एक बहुत बड़ा budget होता है लेकिन उसके भी काम नहीं हो रहा है तो many, we have lots of tools, हमारा drama का एक बहुत बड़ा instrument है, उसके जरीए हम अपनी change कर सकते हैं लेकिन unfortunately सारे platforms पे हम सिब एक एक काम कर रहे हैं, reinforce कर रहे हैं जो मौझूदा हालात हैं बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन फिर भी मेरी कोशिश और मेरी दौा यही है कि पाकिस्तान को कभी बदलता हुआ देखें और कोशिश जारी रहेगी बात करते रहेंगे, थोड़े लोग है अभी लेकिन I hope कि लोग बढ़ते जाएंगे और कहीं ना कहीं पर कुछ बेतरी आएगी बहुत शुक्राइब जी तैंक यू सो मच आपना जोइन गया बहुत शुक्राइब तैंक यू